आज हम बनाएँगे Navratri Vrat Special आलू और पनीर की सब्जी। बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएँगे, बनेगी तो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी है ये रेसिपी और अच्छी भी लगेगी। झटपट से बना करके आप खा सकते हैं। जब भी आप एक बार बना करके खाएँगे तो बार बार बना करके खाएँगे। चलिए तो बनाना शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे जी, मैं हूं प्रियंका अटल। मेरे चैनल Veg Food Lover में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए तो आज की डिश बनाना शुरू करते हैं।
aloo paneer ki sabji बनाने के लिए ले लेंगे पहले हम आलू। ये मैंने 10 आलू ले लिए हैं, मीडियम साइज के हैं ये। आप अपनी मर्ज़ी के अनुसार कम ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब इसे मैंने धो लिया है आलू को अच्छे से। अब इसे हम पहले करेंगे बॉयल। पहले ले लेंगे हम एक प्रेशर कुकर, उसमें डाल देंगे पानी। पानी उतना डालेंगे जितने कि आलू अच्छे से डूब जाएं पानी में। देखेंगे पानी मैंने डाल दिया है। कुकर मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। फिर इसमें हम सारे आलू डाल देंगे और आलू डाल करके ढक्कन को बंद करके थोड़ी देर के लिए हम पका लेंगे, यानी अच्छे से आलू जो है पक जाए। 5 मिनट के लिए हम पकाएंगे। 5 मिनट के बाद देखेंगे तो हमारे आलू है वो अच्छे से पक गए हैं। ये देखेंगे अब इसमें से सारे आलू निकाल लेंगे पानी में से और अलग से रख देंगे। ये देखेंगे मैंने सारे आलू पानी में से निकाल लिए हैं। अब इसे हम छील लेंगे। इसका जो छिलका है वो उतार देंगे। हाथ से बहुत ही आसानी से उतर जाएगा, बहुत ही जल्दी उतर जाता है इसका छिलका। ऐसे ही सारे आलू का छिलका उतार करके हम इसे काट लेंगे आलू को, यानी छोटे छोटे पीसेस में। देखेंगे मैंने ऐसे काट लिया है, नॉर्मल साइज में काटा है, ना तो ज़्यादा बड़ा ना ही ज़्यादा छोटा काटा है। अब 5 से 6 पीस ले लेंगे, उसे अच्छे से मैश कर देंगे। 5 से 6 पीस लेके उसे मैश कर देंगे और इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा और जो हमारी तरी बनेगी वो बहुत ही गाढ़ी गाढ़ी सी बनेगी, बहुत ही अच्छी लगेगी। ये देखेंगे मैंने कर लिए हैं, इसे साइड पे रख देंगे। अब ले लेंगे हम पनीर। ये मैंने लिया है 400 ग्राम पनीर लिया है, आप कोई भी पनीर ले सकते हैं। अब इसे हम, मैंने धो करके लिया है, अब इसे हम काट लेंगे। ये देखेंगे मैंने सारा पनीर काट लिया है मीडियम साइज का। अब ले लेंगे हम मसाला। ये मैंने ले लिया है हरी मिर्च, 10 हरी मिर्च ली है। और फिर मैंने ले लिया 8 से 10 काजू। और फिर मैंने ये ले लिया 5 मीडियम साइज के टमाटर। अब इस मसाले को हम सारे काट लेंगे। ये देखेंगे मैंने काट लिया है, टमाटर के बीज निकाल दिए हैं और हम हरी मिर्च को भी काट लिया है 2 से 3 टुकड़ों में। अब ले लेंगे हम एक मिक्सी का जार, उसमें सारा मसाले डालकर इसी मसाले को अच्छे से पीस लेंगे हम। काजू डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और ग्रेवी सी बन जाएगी, अच्छी लगेगी, टेस्टी लगेगी। अगर आप काजू नहीं डालना चाहते हैं तो उसकी जगह आप पीनट भी डाल सकते हैं, वो भी अच्छी लगती है। ये देखेंगे मैंने मसाला पीस लिया है अच्छे से, एकदम पेस्ट बन गया है। अब ले लेंगे हम एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे हम, मैंने लिया है पीनट का ऑयल, क्योंकि व्रत में ऑयल वगैरह नहीं खाना होता है, पीनट का ऑयल खा सकते हैं, वो मैंने लिया है 2 बड़े चम्मच। उसे गर्म कर लेंगे, उसमें डाल देंगे जीरा 1 छोटा चम्मच, आप चाहे तो घी भी ले सकते हैं, कोई ऑयल वगैरह नहीं यूज़ करते व्रत में। अब इसमें हम सारा जो मसाला पिसा हुआ वो डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे।
मिक्स करने के बाद इसे गैस को कर देंगे स्लो और इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। इतने में हम लेंगे दही। ये मैंने चार बड़े चम्मच दही ली है, घर की जमी हुई दही ली है, आप चाहे तो कोई भी दही ले सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर देंगे, इसे अच्छे से फेंट लेंगे ताकि अच्छे से स्मूथ हो जाए दही। फिर इसको स्मूथ करने के बाद इसमें हम डालेंगे नमक, यानी दो छोटे चम्मच मैंने नमक डाला है इसमें। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर, अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैंने लाल मिर्ची का पाउडर बहुत ही कम डाला है और हरी मिर्च ज़्यादा डाली है। आप चाहे तो अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च ज़्यादा भी कर सकते हैं, हरी मिर्ची कम भी कर सकते हैं। हम लाल मिर्च ज़्यादा नहीं खाते हैं इसलिए मैंने हरी मिर्च ज़्यादा डाली है। ये देखेंगे अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम देखेंगे जो मसाला है वो अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस को हम बंद कर देंगे। जो हमने दही वाला मिक्सचर डालना है ना, गैस को बंद करके ही डालना है। गैस को मैंने बंद कर दिया है। अब इसे सारे डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले। अच्छे से मिक्स करने के बाद ही हम गैस को ऑन करेंगे और स्लो कर देंगे। ये देखेंगे अच्छे से मिक्स हो गया। अब मैंने गैस को चला दिया है और इसे थोड़ी देर के लिए हम पकाएंगे अच्छे से। ये देखेंगे थोड़ी देर के लिए हम पका लेंगे इसे, ताकि जो हमने दही में मसाला डाला है वो अच्छे से पक जाए। फिर बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि ये जले ना। अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर से थोड़ी देर के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। फिर थोड़ी देर के बाद देखेंगे मसाला अच्छे से भून चुका है। हमें इतना ही भूनना है। फिर इसमें हम डाल देंगे कटा हुआ पनीर, कटे हुए आलू वो डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस को स्लो ही रखा है मैंने, तेज़ नहीं कर रखा। अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे और इसे भी मिक्स करने के बाद थोड़ी देर के लिए हम भून लेंगे मसाले के साथ। इससे बहुत ही अच्छी टेस्टी सब्जी बनती है। ये देखेंगे मैंने मिक्स कर दिया है। अब इसे थोड़ी देर के हम पकने के लिए छोड़ देंगे। ये देखेंगे इसमें बॉयल आने लगे। बीच बीच में चलाते रहिएगा, नहीं तो ये जल भी सकती है, फिर इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। थोड़ी देर पकने देंगे इसे और फिर इसमें हम डाल देंगे पानी। मैंने ये दो गिलास पानी डालेंगे हम इसमें। पहले मैंने एक गिलास डाला है अभी पानी, अगर हमें कम लगेगा तो हम पानी और डाल देंगे। ये देखेंगे मैंने इसमें पानी थोड़ा सा और डाल दिया था, यानी इसमें टोटल डेढ़ से दो गिलास पानी डल गए हैं। अब इसे अच्छे से उबाल लेंगे। ये देखेंगे बॉयल आने लगे हैं। अच्छे से इसे पका लेना है हमें। ये देखेंगे पहले से इसका कलर भी चेंज हो गया है, ये अच्छे से पक गई है सब्जी। ये देखेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे।
बस हमें इतना ही इसे पकाना है। अब लेंगे हम दूध। मैंने दूध को गर्म कर लिया था। ये देखिए अच्छे से बॉयल आ गए हैं। अब मैंने ये ले लिया एक गिलास दूध। दूध को अच्छे से उबाला दिला लिया है और गरम गरम दूध ही इसमें डालना है। ये देखिए जो तरी को पहले अच्छे से पका लेना है, फिर इसमें दूध डालते ही एक उबाला आने के बाद गैस को तुरंत ही बंद कर देना है। अगर आप गैस बंद नहीं करेंगे तो जो हमने दही डाली है वो दूध फट जाएगा, इसलिए एक उबाला आते ही दूध को गर्म करके डालना है, एक उबाला आते ही इसे बंद कर देना गैस को। ये देखेंगे हमारी Navratri Vrat Special aloo paneer ki sabji बन कर की है तैयार। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप भी रेसिपी ट्राई कीजिए। आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। आपको ये बेहद पसंद आएगी ये रेसिपी, आप भी ट्राई कर कर ज़रूर देखिएगा। Thanks for watching. मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे जी।